शादी दो आत्माओं का मिलन है और एक खूपसूरत एहसास भी जो दो लोगों को प्रेम के बंधन में बांधी रखता है शादी एक ऐसा बंधन भी है चो दो लोगों में अपने पन और फिक्रमंध होने का एहसास भी दिलाता है जिसमें दो व्यक्ति जिन्द की भर साथ रहते हैं ये जो दस्वीरे आप देख रहे हैं ये है गुजरात के एहमदाबाद की जहां चार महिलाओं का एक अनूठा स्वेंबर आयोजित किया गया इस आयोजन का मखसद इन महिलाओं के लिए योग्य साथी की तलाश करना है कोई ऐसा पैटना चाहिए जो हमको सपोर्ट करें पीछली लाइफ ने सहरा दे, सिंपथी दे और सरल लाइफ हम जीए जो प्रॉबलिम और खर का एक प्रॉबल्म, दोनोग प्रॉबलम ऐसी हे कि हम ये स्टैप उठाना पड़ रहे सोचना पड़ रहा है, महिलाओं जोचना पड़ रहे, मैरेज यससी कहीं लड़ी किया है जो उसको भी ये सोचने के पर मजबूर कर रहे है दीरे दीरे यह हो रहा है और यह अनोका स्वयमवर ठटु भाई पुरी मैनत के साथ कर रहा है मैंने 20 साल पहले मेरेज किया था वो मुझे बहुत परेशान करता और मार पीट करता था इसलिए मैंने उसके साथ डियोस ले लिया मुझे कोई बच्चा नहीं है और मैं सर्विस करता था इसलिए मुझे किसी की जरूरत नहीं लगी जब मेरे ममे पापा गुजर गये तो मुझे कोई राखता नहीं है इसलिए अब मेरी शित्तेर साल की उम्र में फिर से ऐसा लगता है कि मुझे सिर्प हूफ दे, ऐसा पती चाहिए और मेरी सेवा नहीं लेकिन क्या है मुझे प्रेम से रखे, लागनी से रखे मुझे उससे कोई अपैक्षा नहीं है आपको बता दी कि इन महिलाओं की उम्र 60 साल या उससे जादा है अक्यलापन लगता है इसलिए हमारे जरूर है कि पार्टनर हो तो थोड़ा आराम से सांती से जीना है हमारे सबसे अनोखी बात ये है कि ये स्वेंबर सभी के लिए खुला है चाहे वो किसी भी जाती धर्म या उम्र के हो कोई साथ में जन्मा लेता नहीं साथ में मरते नहीं आगे पीछे ओना है और जो सिनियर सिटिजन जो अकेले है या तो जो डिवोर्शी या तो विद्वा विदूर है तो उनको एक साथीदार की जरूरत है जो जो जिन्गी में पांदेर साल पंदरा साल बचे वो असी कुछे प्रेम के बिज़ाने उनका इरादा है तो आज एकी दिन में उनका एक सिलेक्शन हो सकता है उनके इच्छा होने पर किसको बोलेंगे तो खोजने में साल दो साल पांच साल भी लग सकता है लेकिन आज एक हमने स्पेशल स्वेंवर किया है